इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप unknown devices के किस तरीके से driver जो है वो install कर सकते हैं device manager मैंने open कर ली है आप इसमें देख रहे हैं यह PCI serial port के दो driver जो है मेरे पास यहाँ पर installed नहीं है तो आप यहां से right-click करके property select कर लें details में चले जाए प्रोपर्टी के साथ जो नीचे drop-down list आ रही है यहां से hardware ID select कर लें नीच में जो first value आ यह आप इसको copy कर ले ब्रॉजर open कर ले search result में ही paste कर दें आपके पास यह first के ओपर एक result आगे है PC serial port driver free download for Windows Fugits ओके अब इस card के ओपर समने कहीं पर mention नहीं था तो अब बड़ा easily इसके थूँ आप download कर सकते हैं यह driver identifier पर चले जाते हैं driver identifier जो website है यह आपको sign up करने के लिए कहीं तो लाज़ भी नहीं है और इस website पर बहुत ज़दा ads भी हैं तो make sure कि आप जो original link है उसके ओपर ही click करें आप ads पर जाते जाएंगे तो आप दूसरी websites के ओपर जाते रहेंगे आप अपने जो actual file है वो आपक क्लिक कर देता हूं अब यहां पर यह मुझे दो option दे रहें click here to download from manufacturer server और driver identifier server driver identifier server कर देता हूं यह इसने मुझे दीए है कि यह वाला driver है यह इसकी के लिए है open folder अब लेट सी के यह जो driver है यह उसके लिए है या नहीं नेक्स्ट आप यह सेट आप यह से मैं अब डिए driver करता हूं locally c swsetup यह वाले drivers आपने किये थे next करता हूं अब यह देख रहें कि serial bus driver जो है अगो successfully install नौ एक port जो है इसको install होगी है obviously मैं जब इसको reboot करूँगा तो यह जो issue आ रहा है यह fix हो जाए serial bus adapter यहां पर ही मेरे पास आगे है जो second क्योंकि यह dual port का serial adapter है तो इस विजए से मुझे दोनों ports के digital drivers है वो install करना है पड़े हैं अगेन मैं update driver कर रहा हूं जो path था वोई path selected नेक्स्ट नेक्स्ट अबर्णोस है successfully updated your drivers तो यहां पर यह जो हो गए आप देख सकते हैं कि COM5 और COM6 के ओपर मुझे driver वो install हो गए है तो इस तरीके से आप कोई भी hardware जो है उसके बड़े एजी ली जो है driver इंस्टॉल कर सकते हैं बजाए यह इसके कि आप उसके अपर से यह उसका vendor तलाश करें कि किसका है और उसकी website पर जाकर ढूंड़ें driver identifier जो website है इस पर जाकर बड़ा एजी ली आप जाकर कोई भी जो software है यह कोई भी driver जो है किसी भी card कर वो आप एजी ली डाउंड़ोड कर सकते हैं Thank you so much for watching. Take care. Allah Hafiz